थेलो दोस्तों आज मैं इंडारेक्ट नरेशन के पार्ट सेकंड के साथ हाजिर हूँ इसके पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था परसनक आग्यान और आर्वी और आर्यस के बारे में बताया था कि काउन कैशे बदलता है अब थोड़ा आगे देखते हैं एक ज्यांप तो देम आई डू माई वर्क माई सेल्फ आएंड यू डू यूर वर्क योर्सेल्फ इसमें बहुत सारी परसन हैं इससे घवडाने की जरूट नहीं है थोड़ा देखते हैं कि कौन सा परसन कैसे बदलता है और उस परसन की जगाए पर क्या आता है देखते हैं मैंने पहले वीडियो में बता था कि परसन बदलने का नियम में की रिपोर्टिंग वर्व के करता और कर्म के घर के पांज पांच पांच अदर्श्यों का नाम आप लिखिए तो शुरू करते हैं सी करता है दिम कर्म है सी के घर में पांच लोग है एक करता है एक कर्म है एक अपना है एक स्वयम है एक अपना के अग्रेजी और है तो सी का करता है जायती बात है सी होता है सी का कर्म हर सी का अपना हर सी का स्वयम हर सेल्फ और सी का अपना हर हर परसन के घर में पांच लोग रहते हैं इनके घर में पांच लोग हैं पांच लोगों का मैं नाम मैंने लिख दिया यह कर्म है आपजेक्ट हैं इनके घर में भी पांच लोग हैं एक करता है एक कर्म है एक कर्म हैं एक अपना है एक स्वयाब है एक और अपना है हमें आपको पहले बताया और रिपोर्टिंग वर्ब के करता के घर के पांटों सतस्यों का नाम लेखिए करये दिए करम के घर कें पांटों सतस्यों का नाम लेखिए दे म का करता दे का दे का दिम् तो कर्म की जब आपना की अंग्रेजी देर स्वयम की अंग्रेजी देम सेल विस इस अपना की अंग्रेजी देर इसी तरह से जो भी कड़ता रहें जो भी कर्म रहें उसके घर के पांच सदस्यों का नाम लिखे लिए एक बार लिखेंगे दो बार लिखेंगे जब याद हो ज रही दिए यह reported speaking नहीं होता है तो आई ए सब्सकेंड परसन बदलता है रिपोटिंग वर्ब की आप जिल्द के अनुसार और सड़ परसन में कोई चेंजेज नहीं होता है तो आइए देखते हैं कि परिवर्टतन होता कैसे हैं बदलते कैसे हैं उनकी जगा पर कौन आता है तो देखते हैं तो हमने पहले वीडियो में बता था कि आ परसन है उनकी उनका नाम और पद नाम लिखी है शुरुवाद यहीं च करते हैं आई क्या है, फ़र्ट परसनō का क्या है पतलब आई करता है कि करल सोयव है कि अपना है कि अपना की यहां पर आई करता है, यहां पर हम लिख दे, I करता है, यह मारी क्या छीज़ है, माई भी फेड पर्सन है, लेकिन यह अपना की अंगरेजी है, लिख लिछ जी आप, माई शेल्फ क्या है, यह भी फेड पर्सन है, लेकिन यह स्वयम की अंग्रेजी है, तो फैट परसन का यह करता है, माई फैट परसन की अपना की अंग्रेजी है, माई सेल्फ फैट परसन की स्वयम की अंग्रेजी है, यू इस पर आजाईए, तो यू जो है, सेकेंड परसन है, सेकेंड परसन का करता है, second person का करता है इस करता के बाद तो क्रिया आई है क्रिया के पहले करता होता है तो यू करता है यूर भी second person है लेकिन ये अबना की अंग्रेजी है तो आप यहाँ लिखे ले second person की अबना की अंग्रेजी यूर सेल्फ भी second person है कहने का मतलब दोस्तों जितनी भार भी पर्षन आयें जितनी भार पर्षन आये शेकल रह सब्सक्राइब आप उनका नाम और उनका पदनाम लिखने लूजो कर बहुत सहुरियत होगी बड़ा से बड़ा इंडारेक्ट भी आप है चुटकियों में हल कर लेंगे इंडारेक्ट का कोई हावा नहीं रह पाएगा तो आपने लिख लिया सब अब आप देखें इस्टेप नंबर तीन में था कि परसन बदलने के लिए रास्ता बनाना आप और यह यह पोर्टोड के पीज परसल बदलते है लिपोर्टिária कर्ता के रूसर यह कर्म के रूसर कुंछ परसन कर्ता के रूसर सब्चिप बदलते हैं पर्यपर्शन changes according to the subject of reporting verb and second person changes according to the object of reporting verb लेटासी यह फैड़ परसन है तो मैं हूँ फैड़ परसन मैं बदलूँगा करता हूँ करता से मैं हूँ फैड़ परसन मैं बदलूँगा करता से दोस्तों रिपोर्टीड श्पीच में जितनी बार भी फैड़ परसन आये हैं यह सारे के सारी बदलेंगे करता के अनुसार करता के अनुसार यहां पर सी हैं यहां चाहिए जो भी करता होता उसी का अनुसार बदलता है तो मैं हूँ फैर्ड पर्षन मैं बदलूँगा करता से ये बदलेगा C से एक आपक डंडी बनाई है तो करता बदलेगा C से ये भी है फैर्ड पर्षन तो मैं हूँ फैर्ड पर्षन मैं बदलूँगा करता से ये भी C के अनुसार बदलेगा myself भी third person है यह भी third person की करता के अनुसार reporting verb के करता के अनुसार बदलेंगे तो person चाहे जितनी बार रहें तो अगर third person है तो they will certainly change according to the subject of reporting verb third person चाहे कितनी बार रहें हमेशा बदलेंगे दोस्तों करता के अनुसार इधर देखिए यह यू है second person यू है second person तुम हो second person तुम बदलोगे कर्म से यू जो है कहां से बदलेगा कर्म से second person always changes according to the object of reporting verb second person बदल जाते हैं कर्म के अनुसार third person बदल जाते हैं कर्दा के अनुसार तो you बदल जाएगा कर्म के अनुसार you की पगडंडी जो है बन जाएगी कर्म के अनुसार यह योर यह भी second person है यह भी बदल जाएगा कर्म के अनुसार कर्म में चाहे जो रहें तो दिम के अनुशार बदलेगा अब आप इधर देखें योगर से ये भी सेकेंड परसन है ये भी बदल जाएगा कर्म के अनुशार तो ये था स्टेप नंबर तीन कि परसन बदलने के लिए रास्ता बनाना पगड़न्डी बनाना एक कर्म के अनुशार अगर इस स्टेपिस में थर्ड़ परसन कहीं दिखे जाए तो आप जानते हो कि थर्ड़ परसन कहीं नहीं बदलता है उसको जहाँ है वही से पड़े रहने दीजे आगे देखें हम आपको बता रहे हैं अब आई जो बदलेगा सी से तो आई की जगह पर आएगा क्या माई की जगह पर आएगा क्या माई सिल्ब की जगह पर क्या आएगा यू की जगह पर क्या आएगा यूर की जगह पर क्या आएगा यूर सिल्ब की जगह क्या आएगा यही सबसे टिपिकल बात हैं दोस्तों ले यह निश्चित रूप से हम आपको पूरी तरह से समझाने की कोशिश करेंगे यह कर सकते हैं कि निश्चित रूप से मैं आपको समझा दोंगा, देखें, आए करता है, तो करता जाएं, तो करता आएं, आप हमें एक बाइद रताईएंगा माता हैंगा, अगर किसी बैंक मैंडेजर की जगह पर क्या आता हैंगाताईगा। आशी तो उसका काम कर नहीं सकता तो जाहिसी बात है बैंक मेनेजर की जगह पर बैंक मेनेजर ही आएगा तो वह इसी बात मित्तो नरेशन में आती है अगर करता बदलता है तो करता आएगी करता जाएगा करता लेकर आएगा अपना जाएगा अपना लेकर आएगा तो देखत जाएगा इनके घर में पांच लोग हैं यह कूंकि यह करता है तो करता को ही ढुड़ेगा करता को तलासेगा तो देखिए अगर इनके पाज जाएगा तो यह तो अपना की अंग्रीजी है आई कहेगा मैं करता हूँ मुझे करता चाहिए ये स्वयम की यंग्रेजी है, मुझे करता चाहिए, ये अपना की यंग्रेजी है, मुझे करता चाहिए, ये कर्म की यंग्रेजी है, मुझे करता चाहिए, ये करता है, बस मुझे आप की ही तलास थी, आए इनके घर आएगा, सी का करता सी, तो करता जाए, तो करता लेके आए C को लेकर के जाएगा, अपनी जगह पर बैठाएगा, यह कहेगा, भाई चाह बाप, बैठ जाओ मेरी जगह पर. तो A की जगह पर क्या जाएगा? C आजाएगा, आगे बढ़ते हैं, यह माई, यह अपना की अंग्रेजी, माई की अंग्रेजी जाएगी इसी राज़्छे से जाएगी इनके घर में परवेश करेगी इनके घर में पांच मिंबर हैं इनमें देखेगी किसमें अपना की अंग्रेजी क्या है किसमें अपना की अंग्रेजी हर हैं तो माई माई जाएगी इनके घर में अपना की अंग्रे पर क्या हो जाएगा हर हो जाएगा अब आके देखते हैं यह स्वयम की अंग्रेजी पुठ हूड़ेगी अगर मिल जाती है उनको लेकर के आएगी तो बताएए सी के घर में स्वयम कंगरेजी क्या है स्वयम कंगरेजी हर सिल्फ है हर सिल्फ को पकड़ेगी इनको अपने साथ लेके आएगी कहेगी चलो मेरी जगाएं पर बैट हो अब माई सिल्फ की जगाएं पर क्या हो जाएगा हर सिल्फ हो जाएगा मैंने पहले ही बताया कि करता की जगह पर करता ही आएगा कर्म की जगह पर कर्म ही आएगा अपना की जगह पर अपना आएगा सोयम की जगह पर सोयम आएगा तो देखें आई की जगह पर C आया, C भी करता ही है, माई अपना की अंग्रेदी है, इसकी जगह पर हर आया, हर भी अपना की अंग्रेदी है, माई सिर्फ स्वयम की अंग्रेदी है, इसकी जगह पर स्वयम की अंग्रेदी ही आई, इसी तरह से आगे देखते हैं, यू करता है लेकिन अब इनका राष्टा अलग है ये सेकंड पर्थन है इसलिए ये कर्म के अनुसार बगलेंगे तो यू जाएगा इनके घर में जाएगा इनके घर में करता को खोजेगा इनके घर में पांच लोग हैं इनके करता कौन है तो ये करता ये हैं ये हैं तो करता जाएगा इन को पखड़ेगा देखो देखो लेकर के आएगा अपनी जगह पर बैठ जाओ तो यू की जगह पर दे हो गया अब आप देखें यूर ये भी शेकन परसन है इनका वी राष्टा लगा हुआ है कर्म के घर इंको भी जाना है तो अपना कंगरेजी जाएगा अपना कंगरेजी क कर आएगा करता जाएगा करता की अंगरेजी को लेकर आएगा तो दोस्तों यूर जब इनके घर में जाएगा तिनके घर में अपना कंगरेजी क्या है ये देर है तो देर को लेकर के अपनी जगह लाएगा अपनी जगह बैठाएगा तो यूर की जगह पर देर हो जाएगा ये देखें ये स्वयम का अंग्रेजी है, स्वयम का अंग्रेजी भी इनके घर में जाएगी, इनके घर में स्वयम की अंग्रेजी को खोजेगी, स्वयम की अंग्रेजी ये भाई शाहब है, इनको ले करके आएगी और अपनी जगह पर रख देगी, तो योर सेल्फ की जगह पर क्या हो जाएगा देंसे लेश तो देखें दोश्तों परसं चाहे चतने हों बजलना उनको करता की अनुशार है या कर्म की अनुशार है पहले से ही पता है कि फ़र्ड परसण हमेशा बजलता है कर्ता के अनुशार सेकेंड परसन हमेशा बदलता है कर्म के अनुशार समझने वाली बात ये है अकर करता है तो करता की जगह करता ही आना चाहिए कर्म है तो कर्म की जगह पर कर्म ही आना चाहिए सोयम है सोयम की जगह पर सोयम ही आना चाहिए है आपना गी आपना पर अपना था परस बदलने का लिया हो जाएगा माइटी जेगा यहा सिर old हो जाएगा मासल्फ की जगह पर हर से हो आगा तो इतना बताने का मतलब है कि परसन बतलते कैसे हैं उनकी जगह पर आता क्या है एक इक जामपल आउड देखते हैं यू लाइक मी यूर फ्रेंड्स एंड माई ब्रदर तो हम आपको इसक्ट्यांबल के मादम से भी बताने की कोशिज कर रहे हैं कि परसंद बदलते कैसे हैं उनकी जगह पर आता क्या है जब यही आपको क्लियर हो जाएगा तो टेंस बदलने में कोई बहुत दिक्कत नहीं होता है था रिपोर्टिंग वर्व में जो करता है उसके घर के पांचों सदस्यों का नाम लिख दीजिए जो कर्म है उनके सदस्यों पांटों सदस्यों का नाम उनका भी लिख दीजिए देखते हैं दे के घर में ये करता है एक कर्म है एक अपना है एक स्वयर्व है और एक अपना की अंग्रे जी और है, तो दे का करता दे, दे का कर्म देम, दे का अपना दे अर, दे का अश्वर्यम देम सेल वेस, दे का अपना दे अर्च, अश के घर में भी पांच सदस हैं, उनका भी नाम निखिलेजिए, एक करता है, एक कर्म है, एक अपना है, एक स्वयम है, और एक अपना और है, तो अश के घर में पांच लोग, दे के घर में पांच लोग, अब आजे इधर देखते हैं, यह रिपोड़ेड स्पीट है, रिपोड़ेड स्पीज के पर्शन जो है, इनके करता या कर्म के अनुसार बदलते हैं, रिपोड़ेड स्पीज का सेकंड पर्शन कर्म के अनुसार बदलता है, और रिपोड़ेड स्पीज का फैड पर्शन रिपोर्टिंग वर्व के करता के अनुसार बदलता है, मैं कोई परवर्पन नहीं होता है, तो अब इसमें क्या step था? क्या आप इनके person के नाम और पदनाम लिखिए हैं, तो लिखते हैं, तो you क्या है, you second person है, second person का क्या है, यह करता है, यह second person का करता है, me, me क्या है, यह fat पर्सन है लेकिन ये कर्म है मतलब आप यक्ट है फ़र्ड पर्सन का कर्म है ये सेकंड पर्सन का करता है जोर क्या है जोर सेकंड पर्सन है लेकिन ये अपना की अंग्रेजी है एक देखिए एक परसन यहां आओ रहा है यह माई है यह फाट परसन है फाट परसन की अपना किया उंग्रेजी है इसी तरह से रिपोर्ड़ स्पीच के परसन का नाम और पद नाम लिख लिजे इनके घर के पार्टों मेंबरों का नाम लिख लिजे एक बार लिखेंगे दो बार लिखेंगे तीन बार लिखेंगे जब लर्न कर लेंगे तो लिखने की कोई जरूरत है नहीं होगी अब आप देखें तीसरा हिटिव था पकडंडी बनाना राष्टा बनाना कौन सा परसन किसके घर जाएगा और क्यार लेकर आएगा उसको आप बनाईए यह सिकेंड परसन है सिकेंड परसन बदल जाता है कर्म की अनुशार यह फैड परसन है फैड परसन बदल जाता है कर्दा की अनुशार यह सिकेंड परसन है सिकेंड परसन बदल जाता है कर्म की अनुशार यह फैड परसन है फैड परसन बदल जाता है कर्दा की अनुशार सिंपल सी बात है फैट पर्सन बदलते हैं सेकंड पर्सन बदलते हैं लेकिन थर्ड पर्सन नहीं बदलते हैं फैट पर्सन सब जगड के रुठार बदलते हैं सेकंड पर्सन आप जगड के रुठार बदलते हैं हमने पकडंडी बना दिया रास्ता बना दिया अब आप आगे देखते हैं कि करता बदलेगा तो क्या आएगा कर्म बदलेगा तो क्या आएगा अपना के अंग्रेजी बदलेगी तो क्या आएगी मैंने आपको पहले बताया था कि करता जाए तो करता आए कर्म जाए तो कर्म आए अपना जाए तपना आए अपना जाए तपना आए देखते हैं तो यू करता है करता आज के घर गया इनके घर में जो करता है उन्हीं को लेकर आएगा इन पांतों में करता कौन है करता ये भी है तो करता जाएगा जी को लेकर आएगा अपनी जगहां पर रहे हैं बैठाएगा यू की जगहां पर क्या होगा वी होगा ये मी देखिए ये कर्म है कर्म जाएगा तो कर्म आएगा कर्म जाए तो कर्म लेकर आए तो मी इनके घर जा तो ये तो करता है ये कर्म है दिम कर्म है तो दिम को पकड़ेगा दिम को ले कर आएगा अपनी जगह पर बैठाएगा मी की जगह पर क्या होना चाहिए दिम होना चाहिए ये अपना की अंग्रेजी है अपना की अंग्रेजी जाएगी तो अपना की अंग्रेजी आएगी अप अपना की अंग्रेजी यह है, तो अपना की अंग्रेजी को ले करके आएगी, अपनी जगहां पर बैठाएगी, यहां पर क्या हो जाएगा, आवर हो जाएगा, यह भी अपना की अंग्रेजी है, लेकिन यह फैट पर्सन है, इनका राष्टा अलग है, यह बदलेंगे करता के करता दे हैं अब दे की घर में अपना किंग्रेजी देयर हैं तो देयर को लेकर आएगी अपनी जगह पर है बैठाएगी दोस्तों पार्ट नंबर सेकेंड में यहीं बताने की कोशिस कर रहे हैं कि परिवर्तन कैसे होता है टेंस का परिवर्तन कैसे होता है तो इस वीडियो के मादन से हमने परसन बदलना सीखा कौन सा परसन कहां से बदलेगा और कैसे बदलेगा और क्या आएगा यहां पर देखिए जो करता था करता की जगह पर करता ही आया मी कर्म था कर्म की जगह पर कर्म ही आया योर अपना की अंग्रेजी थी अपना की अंग्रेजी की जगह पर अपना की अंग्रेजी आई माई अपना की अंग्रेजी थी इसकी जगह भी अपना की अंग्रेजी आई तो इस तरह से परशन बदलने का ये अपना एक इस्टेप है ये नियम है मेरा वीडियो ध्यान से देखें हर वीडियो ध्यान से देखते रहें कमेंट करते रहें कैसा लगता है मेरा वीडियो अच्छा लागे तो भी कमेंट करें कोई सुझाओ देना चाहें तो सुझाओ भी दे सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद